युगो युगो से जल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सम है खेव, म्रम्मार में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी चाल, आए जाते हैं आज कौन सी राशी हो की माला माल जै शनी देर, प्रिय बख करो, मैं स्वामी राजशी, शनी पीठ मंदिर, इस्ट पटेन लगर, नई दिल्ली से, आज आपके समक्ष, आज का राशी कल बताने के लिए उपस्तित हुआ हूँ आपको जानकर हार्दिक प्रसंता होगी कि मैं दस वर्ष की आयू से ही अपने पोजने पिताशरी, गुरू रजी शिशी जी के निर्देशन में आस्टोलोजी, नियूमरोलोजी और धर्म ग्रंतों का अध्यान कर रहा हूँ तो कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से आज आपको साफ्राम रेना है, जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं आज का राशी पल आज 24 सेवरेडी 2020 दिन सोमवार, फागुन मास का शुकल पक्षाल रहा है, और आज प्रती पता तिती, रात्री 11 बच के 15 मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात दृतिया तिती लग जाएगी आज अभीजीत मूरत दुपए 12 बच के 17 मिनट से लेकर दुपए 1 बच के 3 मिनट तक रहेगा, इस दौरान केसी भी शुपकारे की शुगात करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी आज राहुकाल सुभा 8 बच के 20 मिनट से लेकर 9 बच के 46 मिनट तक रहेगा, इस दौरान केसी भी शुपकारे को करने से आप सभी लोग परिंस करेंगे अपने परिवार के सदस्यों के साथ और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियो को शेयर करें अब मैं आपको बताने जारा हूँ कि व्रिष्चिक या निकी स्कॉर्पियो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा आज आपकी किसमता से तारा डोबा हुआ है और आज आज आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको रुकावटों का सामना करना पड़ेगा शेयर बजार में किया हुआ इन्वेस्टमेंट आज आपको भारी गाटा दे सकता है यदि आपको ऐसा लगता है कि अत्तादिक परिशम करने के बाद भी आपको मन वांचे दिजर्ट्स प्राप नहीं हो पा रहे हैं और भाग्य मंदा होने के कारण आपके सभी कालों में अर्चन उत्पन होती रहती हैं तो तुरंती स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर्ख करें और मुझसे यानि कि स्वामी राजशी से अपनी कुंडली दिखवा कर ऐसे उपाय प्राप करें जिनसे आपके भाग्य का सितारा चमक उठाएगा प्रिये भख्यणों यदि आप अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप तुरंती स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर्ख करके गुरू रणीश शीजी से या गुरूमा रुक्मणी से या मुझसे वीडियो कंसल्टेशन या फोन कॉल कंसल्टेशन के माध्यम से अपनी समस्या के लिए उपायों को प्राप्स कर सकते हैं निश्चित तोर पर हमसे कंसल्ट करने के लिए आपको एक छूटी सी फीस देनी होगी जिसका उपयोग हमारे द्वारा समय समय पर यग्यों, महायग्यों के आयोजन करने में हर मंगलवार और हर सणीवार को प्रसाज वितरन करने में और लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एजुकेशन प्रदान करने में उपयोग में आती हैं आज आपको अनीजीनेस महिसूस हो सकती है जिस कारण आप अपने कारियों में मन नहीं लगा पाएंगे हर्ट पेशन्स को आज विशेश तोर पर ध्यान रखनी की ज़रुवत हैं और आज आप अपनी लो पोलेस्टल टाइट को चीज ना करें तला भुना खाना देखकर आप बहेखे ना आज आपको अपनी माता जी का ध्यान रखनी की ज़रुवत है क्योंकि आज उनको कोई चोड़ पाट लग सकती है आज आप बर्गर के पेड़ पर जल चड़ाएं आज अपनी माता जी का आशिवात प्राप्त करके यदि आप अपनी कारियों की शुवात करते हैं तो उससे उनकारियों में आपको सफलता प्राप्त होते हैं व्रिष्चिक राशी वालों अगर आप अपने प्रेम संबंदों में प्रेमी प्रेमिका के बीच में कोई भी दिक्कतों का सामना कर रहे हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्टित पुखराज की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए यदि आप स्वयन गुरु रजी शिशी जी द्वारा अभी मंत्र अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रजनों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के अस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लिना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो चमतकारी उपाय जिसे करने से यदि आप किसी भी कोट केचरी के मुकब्मे में फसे हुए हैं तो आज आपका पप्ष उसमें भारी हो सकता हैं या मुकब्मे में आपकी जीब भी हो सकती हैं आज आप मुकब्मे 15 वक्त अपने साथ थोड़े चावल लेकर जाएं चावल को कचैरी में ही कई पर फैक दें जिस कमरे में आपका मुकदमा चल रहा है उसके बाहर फेकेंगे तो ये उपाय जादा फलदाई होगा परिंतु याद रहे चावल ले जाते ये कोट में पैकते वक्त कोई भी आपको नहीं देखे अन्यता इस उपाय को करना विफल हो जाएगा यदि आज इस उपाय को शद्धा फूर्वक आप करते हैं तो निश्चत तोर पर कोट के चैरी के मुकदमों में आपको फाइदा मैसूस होगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दोस्ट आप देता हूँ मेरे नाम संगीता सिंग है कहा रेत्वा दिल्ली शास्त्री नगर पुरुजी ने मुझे बताया था रिंग्स के लिए मैंने तीन साल पहले वो रिंग्स बनवाई थी तो उसका मुझे अच्छा एफेक्ट हुआ था एक मेने बाद मुझे असर दिग गया था उस टाइम में थोड़ा नहीं कहूंगी बहुत अच्छा टाइम देखा जलत जब मैं आई थी यहां पर तो कर्जा था मेरे उपर लेकिन उसके बाद मैंने एक देड़ साल में जब जो रिंग्स बनवाई थी गुरुजी के दुरू तो उसका अच्छा एफेक्ट हुआ था करजा भी उतरा प्लस उस टाइम पर मैं गुरुजी से ये पूछना है थी कि गुरुजी मेरा मकान कभी होगा अपना अभी मैं अपना मकान करीद लिया है मैंने मैंने कई जगा जा कर देखा ऐसे लेकिन मजे कहीं विश्वास नहीं हुआ यहां पर गया कि दोका निलगा सब्सक्रे बड़ी चीज़ों रिजूट नहीं है हमारे वेदों पुराणों धर्म ग्रंथों और योत्य शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जान्ने के लिए हमारे करके आप देख दिरें